नमस्कार दोस्तों, आज प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी का दौरा था पंजाब के अंदर। अभी के लिए जितनी भी चीजें थी उसको कैंसिल कर दिया गया। इसका मेन कारण यह है कि जब वो पंजाब पहुंचे तो वहां पर एक मेजर सिक्योरिटी लैप्स देखने को मिला। आप पिक्चर में देख सकते हो यहां पर फ्लाईओवर पर जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी की गाड़ी है वो रुकी हुई है और यहां पर जो स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप है जिनकी जिम्मेदारी है प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना, वो पूरी तरह से गाड़ी को घेर कर खड़े हो गए। तो ये हुआ क्या एग्जैक्टली, यहां पर आप देख पाओगे PM Modi stranded for 20 minutes as farmers block flyover, Punjab rally cancelled. तो इसके बारे में हम डिटेल से समझेंगे, जो स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप होता है वो देखेंगे। और एक और क्वेश्चन यहां पर है कि जो फार्मर्स हैं अभी भी क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं। आपको याद होगा ऑलरेडी सरकार ने कई सारे वादे किए थे जिसको लेकर एक प्रकार से सहमति बन गई थी। तो अभी भी एग्जैक्टली हो क्या रहा है वो भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर StudyIQ dot com visit कर सकते हैं, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में आपको सभी एमसीक्यूज मिल जाएंगे। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं आज एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए यहां पर जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है उन्होंने एक चिट्ठी लिखी है आज ही फिफ्थ ऑफ जनवरी को, और यह कहा है कि नरेंद्र मोदी जी की जो सिक्योरिटी है पंजाब के अंदर, वहां पर जो भी इवेंट होना था उसको कैंसिल किया गया है क्योंकि यहां पर मेजर सिक्योरिटी लैप्स देखने को मिल रहा है। इसका कारण क्या है, होम मिनिस्ट्री ने एग्जैक्टली बोला क्या है। देखिए यहां पर लेटर में यह लिखा गया है कि जो पंजाब गवर्नमेंट है वो फेल हो गई है सिक्योरिटी, एडिशनल सिक्योरिटी डिप्लॉय करने में, क्योंकि यहां पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी की जो गाड़ी है वो रोड के माध्यम से जा रही थी। तो ऐसा लग रहा था कि यहां पर जो सिक्योरिटी एजेंसी है, जो पंजाब पुलिस है, उन्होंने वादा किया था कि ये जो पूरा रोड है वो एक प्रकार से खाली रहेगा, लेकिन वो ऐसा हो नहीं पाया और इसी की वजह से ये मेजर सिक्योरिटी लैप्स बताया जा रहा है। बताया गया है कि जो फ्लाईओवर है वहां पर जो उनका कैवलकेड है वो आप देख सकते हो इस तरह से स्टैंडर्ड हो गया था। इनफैक्ट यहां पर यह भी बताया गया कि आसपास से जो प्राइवेट व्हीकल्स हैं वो भी गुजर रहे थे और आपको पता ही है कि स्पेशली हमारे देश में पीएम का जब कैवलकेड गुजरता है तो पूरी तरह से उसको चौकन्ना रखा जाता है और देखा जाता है कि किसी प्रकार से लैप्सेस ना हो, लेकिन यहां पर इस तरह की चीजें देखने को मिली हैं। जैसे ही यहां पर उनकी गाड़ी फ्लाईओवर पे पहुंची, ऐसा लगा कि आगे जो रास्ता है वो जाम हो गया है और इसी की वजह से जो, जो भी यहाँ पर, अ, ऑफिशियल्स हैं, ये जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं, स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप, वो हरकत में आई और उन्होंने पूरी तरह से वो गाड़ी को घेर कर खड़े हो गए ताकि किसी प्रकार का प्रॉब्लम ना हो। और आप देख सकते हो यहाँ पर जो गवर्नमेंट सोर्सेज हैं, जो मीडिया में खबर आई है, उनका यह कहना है कि जो भी कुछ विटनेस हुआ है इस फ्लाईओवर के ऊपर, इससे ऐसा पता चलता है कि पंजाब पुलिस और प्रोटेस्टर्स, उनको ये चीज पता था। बेसिकली यहां पर अगर आप देखोगे जो पूरा रूट होता है जहां से प्राइम मिनिस्टर की गाड़ी गुजरेगी, जो पूरा रूट है वो सिर्फ पंजाब पुलिस को क-, पता था। तो ये सारी चीजें प्रोटेस्टर्स को कैसे पता हो गई और वो वहां पर आकर कैसे जाम लगा दिए, और इसी की वजह से ये जो बिहेवियर है उसको अनएक्सेप्टेबल बताया जा रहा है। रिसेंट हिस्ट्री में ये सबसे बड़ा लैप्स है, आप कह सकते हो, प्राइम मिनिस्टर सिक्योर सिक्योरिटी में। अब क्वेश्चन आपके मन में यह भी आएगा कि आखिरकार क्या कारण था जिसकी वजह से जो प्राइम मिनिस्टर मोदी हैं वो रोड के माध्यम से ट्रैवल कर रहे थे। देखिए, आपको पता होना चाहिए पंजाब के अंदर ऑलरेडी थोड़ी सी प्रॉब्लम है, फार्मर्स वगैरह को लेकर जो भी प्रोटेस्ट हो रहा था, तो काफी लोग नाखुश हैं। तो कहीं ना कहीं ये तो अंदाजा होगा कि रोड के द्वारा ट्रैवल नहीं करना है, जहां पर भी जिस स्थान तक पहुंचना है हेलीकॉप्टर के माध्यम से पहुंचा जाएगा। देखिए, प्लानिंग तो ऐसी ही थी। बेसिकली क्या था कि सबसे पहले वो नेशनल मार्टर्स मेमोरियल जा रहे थे, हुसैनी वाला, वहां पर हेलीकॉप्टर के माध्यम से जाना था, लेकिन अचानक से बारिश हो रही थी, पुअर विजिबिलिटी थी, तो यहां पर 20-25 मिनट वेट किया गया, फिर भी चीजें सुधरी नहीं। तब यहां पर डिसाइड किया गया कि चलो रोड के माध्यम से जाएंगे, जिसमें करीब दो घंटे से ज्यादा लग जाएगा। लेकिन ये सारी चीजें रोड के माध्यम से तब डिसाइड किया गया जब वहां के जो डीजीपी हैं पंजाब पुलिस के, डीजीपी आपको पता होगा सबसे बड़ा पद होता है पुलिस रैंक में किसी भी स्टेट के अंदर, उनके द्वारा कंफर्मेशन दिया गया कि जो पूरा रूट है वो हमने सही तरीके से जांच लिया है, किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं है। तब जाकर वहां पर प्राइम मिनिस्टर की गाड़ी जो है उधर से गुजरनी थी। लेकिन जैसे ही ये national national martyr memorial memorial के 30 किलोमीटर पहले वो जो फ्लाईओवर आया, मैंने आपको बताया, वहां पर देखा गया कि जो फार्मर्स हैं वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उन्होंने रोड को ब्लॉक कर दिया है। और इसी की वजह से आप कह सकते हो कि 20 मिनट तक करीब वहां पर उनकी जो गाड़ी है वो खड़ी रही थी, और इसी कारणवश इसको मेजर लैप्स बताया जा रहा है पूरे सिक्योरिटी में। तो ये तो हमने ये देखा, लेकिन क्वेश्चन ये है कि जो स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप है जिसकी जिसकी जिम्मेदारी होती है इसको पूरी जांच करना, देखो वो क्या होता है कि प्राइम मिनिस्टर के सबसे करीब होते हैं। ये जो सिक्योरिटी एजेंसी है special protection group prime minister के सबसे करीब होते हैं, लेकिन जो आउटर सिक्योरिटी है जिस भी वो राज्य में जाते हैं वहां की स्टेट पुलिस की जिम्मेदारी होती है। तो आप देख सकते हो कि जो स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप है उसकी मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी है प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया को प्रोटेक्ट करना। 1988 में एक एक्ट लाया गया था पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के अंदर और उसके माध्यम से ये बनाया गया था स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप। और इसका मेन कारण यह था कि 1984 में आपको याद होगा इंदिरा गांधी जी की हत्या होती है और वो किया गया था दिल्ली पुलिस के जो दो कांस्टेबल हैं उनके द्वारा। और उसी लिए आगे चलकर फिर डिसाइड किया गया कि एक अलग से ग्रुप होना चाहिए स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप, जो कि प्राइम मिनिस्टर सिक्योरिटी को देखेगा। और यहां पर उनके सिक्योरिटी के अलावा उनके जो इमीडिएट फैमिली मेंबर्स हैं, अगर वो उनके ऑफिशियल रेसिडेंस पर रहते हैं लोक कल्याण मार्ग, तो वहां पर उनकी भी सिक्योरिटी होती है। लेकिन फैमिली मेंबर्स डिक्लाइन कर सकते हैं अगर उनको सिक्योरिटी नहीं चाहिए। वैसे मैं आपको बता दूं पहले क्या होता था कि अगर प्राइम मिनिस्टर का पद कोई छोड़ दिया है कोई भी पर्सन, तो पांच साल तक उनको फिर भी एसपीजी की सिक्योरिटी मिलती थी, उनके पेरेंट्स को, वाइफ को, चिल्ड्रन को। लेकिन 2019 में यहां पर एक अमेंडमेंट लाया गया था, special protection group amendment act 2019, जिसमें बदलाव कर दिए गए और आज के डेट में सिर्फ और सिर्फ प्राइम मिनिस्टर मोदी को ही एसपीजी का जो प्रोटेक्शन है वो मिल रखा है, ध्यान रखिएगा, और किसी को नहीं है पूरे देश में। इनफैक्ट राहुल गांधी जी और बाकी के जो लीडर्स हैं उनको अगर आप देखोगे तो वो जेड प्लस सिक्योरिटी दिया गया है, ना कि एसपीजी, ये आपको ध्यान में रखना है। अब यहां पर आखिरी में क्वेश्चन ये आता है कि जो भी अभी लैप्स हुआ उसका मेन कारण है कि प्रोटेस्ट चल रहा था। क्वेश्चन यह है कि फार्मर्स अभी भी प्रोटेस्ट क्यों कर रहे हैं, क्या कारण है? देखिए, वैसे आपको पता होगा ज्यादातर फार्मर्स यूनियन के बीच में जो प्रोटेस्ट वगैरह था वो खत्म हो गया, जो फार्म लॉस थे उसको रिपील कर दिया गया है। लेकिन अभी भी क्या है कि जो भारतीय किसान यूनियन है, जो कि पंजाब का बिगेस्ट फार्म यूनियन है, वो प्रोटेस्ट पंजाब के अंदर कर रहा है और वो इनडेफिनेट धरना दे रहे हैं करीब 15 डिस्ट्रिक्ट के अंदर। और यहां पर उनका यह कहना है कि हम दोनों सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों के खिलाफ यहां पर प्रदर्शन कर रहे हैं, क्योंकि उनकी वजह से जो फार्मर्स हैं वो डिस्ट्रेस में गए हैं। इनफैक्ट उनका यह भी कहना था कि 5 जनवरी आज प्राइम मिनिस्टर जी की जो रैली है उसके पहले उन्होंने करीब 649 विलेजेस में प्राइम मिनिस्टर मोदी का जो एफिजीज है उसको जला दिया। और उनका बेसिकली ये कहना है कि जो फार्म लॉज रिपील किया गया है इससे फार्मर्स की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है। वो तो प्रॉब्लम सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्रिएट किया था और उसी को हटाया गया है, लेकिन जो मेन मुद्दा है फार्मर्स का वो अभी भी सॉल्व नहीं हुआ है। इनफैक्ट यहाँ पर आप देखोगे जो चीफ मिनिस्टर हैं पंजाब के चन्नी जी, उन वो लगातार मिलने की कोशिश कर रहे थे, मतलब कि यहाँ पर बताया जा रहा था वो मिलेंगे, लेकिन तीसरी बार यहाँ पर मीटिंग को पोस्टपोन किया गया। और ये जो फार्मर्स हैं उनका कहना है कि जो चीफ मिनिस्टर हैं पंजाब के वो भी फार्मर के इश्यूज को काफी कैजुअल ले रहे हैं। तो क्वेश्चन ये है कि फार्मर्स अभी क्या चाहते हैं, अभी जो प्रोटेस्ट चल रहा है फार्मर्स का पंजाब में, उनके द्वारा बेसिकली छह डिमांड रखी गई है। छह डिमांड किस प्रकार से है? देखो, एक तो यहां पर जो डैमेज हुआ है, क्रॉप वगैरह कोई भी डैमेज हुआ है उसका कंपनसेशन प्रोवाइड करो। दूसरा यहां पर यह है कि किसान आंदोलन के दौरान जितने भी फार्मर्स की मृत्यु हुई होगी उनके जो इमीडिएट फैमिली मेंबर्स हैं उनको कंपनसेशन प्रोवाइड किया जाए। इमीडिएट फैमिली मेंबर्स को मतलब किसी ने अगर सुसाइड वगैरह किया है तो एक जॉब ऑफर किया जाए। यहाँ पर जो गारंटीड परचेज है एमएसपी का, वो वाला मुद्दा आपको पता है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, तो इसको गारंटी बनाया जाए, एक्ट के माध्यम से लाया जाए। फिर यहाँ पर पांचवा मुद्दा है कि जो क्रिमिनल केसेस थोपे गए थे फार्मर्स के ऊपर किसान आंदोलन के दौरान, उसको हटाया जाए। और साथ ही साथ यहाँ पर जितने प्रकार के लोन लिए गए हैं सरकार फार्मर्स के द्वारा, उन सबको माफ कर दिया जाए। तो आप, आप सोच रहे होगे इसमें से तो ज्यादातर चीजें ऑलरेडी सरकार ने प्रॉमिस किया था, लेकिन ये फार्मर यूनियन कह रहे हैं कि प्रॉमिस तो किया गया था लेकिन उसको इंप्लीमेंट नहीं किया जा रहा है। जैसे कि क्रिमिनल केस हो गया, अभी भी बहुत से फार्मर्स के ऊपर क्रिमिनल चार्जेस जो हैं वो लगे हुए हैं, उसको हटाना है, यहाँ पर जॉब प्रोवाइड करनी है, कंपनसेशन देना है, वो इंप्लीमेंट नहीं हुआ है। तो फार्मर्स कह रहे हैं कि इसको अभी आप इंप्लीमेंट करिए तभी हम यहाँ पर सारी चीजों को छोड़ेंगे। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ये जो मेमोरियल विजिट के बाद फिरोजपुर विजिट होना था, जहां पर एक रैली होनी थी प्राइम मिनिस्टर मोदी की, उसको भी कैंसिल कर दिया गया। मतलब एक प्रकार से पंजाब जो विजिट है वो कैंसिल हो गया। वहां पर बहुत सारे जो डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स थे उसको इनॉग्रेट किया जाना था। I don't know क्या अब वो बाहर से किया जाएगा या फिर चलेगा, लेकिन ये अभी का एक काफी बड़ा मुद्दा आया था, सुबह से बार बार चल रहा था कि जो सिक्योरिटी लैप्स है वो क्या है, पूरा मुद्दा क्या है, हर एक पहलू इससे रिलेटेड आपको समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए, क्योंकि हम प्रोटेक्शन की बात कर रहे हैं जो इंडिविजुअल्स को दिया जाता है, आपको पता है X category, X plus, Z, Z plus, Y category, तो उसी से रिलेटेड दो स्टेटमेंट मैंने डाला है, क्या बता सकते हो कौन सा करेक्ट है? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो ऐप को डाउनलोड करिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.